और एक बड़ी खबर आपको बता दे देश में प्यास की कीमतों पर अंकुष लगाने के लिए निर्यात पर 40 विसुदि शुल्क लगा दिया गया है। प्यास के उपर प्युष गोयल का बयान सामने आया है। प्यास की परियाप्त रहे और जो आज की परिस्तितिया हैं उसमें उत्भूकता को भी लाब हो। किसानों को भी कोई नुकसान हो। ये संतुलन बिठाने हेतो आज सुबह ग्यारा बजे से एंसी सीएफ और नाफरेट और दो लाग टन नासेख इसके पिंपल गाओं लासन गाओं एमद नगर इस पूरे शेत्र में दो लाग टन और प्याज की खरीद शुरू कर देगी। आगे चलके और खरीदना पड़े तो और भी खरीदने के लिए तेयार है और मध्यपदेश गुजरात ऐसे कोई इलाकों में जिन इलाकों में प्याज बनता है वहाँ पर भी एंसी सीएफ और नाफरेट खरीदेगी प्याज जिससे किसानों को भी सहिदाम मिले। जन्वरी में स्वामी प्रिसाद मौरे ने राम चरित मानस पर विबादास पद बयान दिया। बताया गया कि उन उपर जूता फिकने वाला उसी बयान से आहत था। इसलिए स्वामी प्रिसाद मौरे के कारिकरम में पहुंचते ही उन पर काला जूता फिक कर मारा गया। इसके बाद तो मौरे के समर्थक जूता फिकने वाले की जान के दुश्मन बन बैठी। भीड ने मौरे को निशाना बनाने वाले आकाश सैनी नाम के उस शक्स को गिरा गिरा कर मारा वो वकील के वेश में कारिकरम में पहुँचा था इसलिए वहां मवजूद लोगों ने उसका काला कोट फाड़ डाला पुलिस के कबजे में होने के बावजूद मौरे के समर्थकों ने उसका पीछा नहीं छोड़ा लहाजा अपनी जान बचाने के लिए वो दोड़ पड़ा मगर लोग भी उसके पीछे पीछे दोड़ पड़े पर पुलिस वाले उनकी स्पीड मैच नहीं कर पाए और जूता फेंकने वाला आदमी फिर फीड के हत्ते चड़ गया पुलिस ने किसी तरह उसे छुड़ाया और अपने साथ ले गई वो भी आटो में मगर स्वामी प्रसाद मौरे पर जूता फेंकने वाले शक्स के लिए समर्थन जुटने लगा आयोध्या के हनुमानगडी मंदिर के महंत राजू दास ने स्वामी प्रसाद मौरे पर हमले को सही ठराया और अखिलेश यादव को भी निशाने पर ले लिया हिंदू महासबा ने भी इस घटना का स्वागत किया और आरोपी को हर मदद का भरुसा दिया अभी तो स्वामी प्रसाद मौरिया जी को पर जूता चला है आने वाले दिनों में अखिलेश यादव जी भी जूते से पीटे जाएंगे